जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के एक नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि इनकम सर्टिफिकेट जो होता है, आप जो बिहार से इनकम सर्टिफिकेट बनाते हैं, चाहे वो आपका ब्लॉक लेवल का हो, चाहे वो अनुमंडल लेवल का हो, या चाहे वो डीएम लेवल का ही क्यों ना हो, तो इसका जो validity होता है, इसका जो कब तक ये सर्टिफिकेट आपका चलेगा, उसका डेट क्या होता है, यानी आखिरकार validity डेट कब तक होता है, तो इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। इससे पहले हम एक, एक चीज़ आपको हम यहाँ पे दिखाना चाहेंगे। इससे पहले हमने एक पोल किया हुआ था कि जिसमें मैंने पूछा था कि अपने youtube चैनल पर कम्युनिटी पोस्ट में एक पोस्ट था, आय प्रमाण की वैधता कब तक होती है। ठीक, जैसे कि यहाँ पे आप सब देख पाएंगे, यहाँ पे हमने जो है यहाँ पे ये देख, देखा कि ज़्यादातर जो मैंने ऑप्शन दिया था, एक सिक्स मंथ का था, एक वन ईयर का, टू ईयर का, सब दिन चलेगा नहीं जानते हैं, ठीक ना। तो इसमें जो है लगभग जो है दो सौ अंठावन वोट्स हुआ था, टोटल वोट्स दो सौ अंठावन हुआ था, और जिसमें ज़्यादातर जो है सेवेंटी फोर परसेंट जो है वोट जो था सिक्स मंथ पे आया था, ठीक ना। तो आखिरकार इन ऑप्शन में सही ऑप्शन आखिर क्या है, इसी के बारे में आपको हम बताएंगे। आखिरकार जो आय प्रमाण पत्र इनकम सर्टिफिकेट जो बिहार लेवल से जो बनाया जाता है, तो आखिरकार इनका जो है कब तक validity डेट होता है, इन्हीं के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप सब देख पाएंगे, मेरे पास यहाँ पे एक प्रमाण पत्र है, ठीक ना, और ये बिहार सरकार का प्रमाण पत्र है, गवर्नमेंट ऑफ बिहार, ठीक। और यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे इनकम सर्टिफिकेट मेरा, यानी कि आय प्रमाण पत्र, ठीक। और ये आय प्रमाण पत्र जो मेरा ब्लॉक लेवल का है, तो कैसे पता चलेगा ब्लॉक लेवल पे, तो ये जो सर्टिफिकेट नंबर होता है, नंबर से पता हम करते हैं। यहाँ पे देखिए शुरू का जो है ये बी आई सी का मतलब हुआ, बी का मतलब हुआ बिहार, आई का मतलब हुआ इनकम, सी का मतलब हुआ सर्टिफिकेट। उसके बाद जो यहाँ पे सी है ना, यहाँ पे ध्यान रखेंगे, उसके बाद जो यहाँ पे दूसरा जो सी है, इस सी का मतलब हुआ यहाँ पे सी से हो गया सर्टी, यानी कि सी ओ लेवल, यानी कि सर्कल ऑफिसर, जिसे आप रिवेन्यू ऑफिसर बोल सकते हैं, इसको आप आर ओ लेवल का बोल सकते हैं या ब्लॉक लेवल का बोल सकते हैं। इस प्रकार से हम यहाँ से जानते हैं, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ जान लेते हैं, अगर आपका एस डी ओ लेवल का सर्टिफिकेट है तो किस प्रकार से आप पहचानेंगे। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे ये मेरा एस डी ओ लेवल का सर्टिफिकेट, ठीक है। तो किस प्रकार से इसे आप जो है पहचानेंगे, इसे पहचानने का देखिए एक क्या तरीका है। सबसे पहले जो एक पीछे वाला जो हम आपको बताए थे वो उसमें क्या तरीका था, यहाँ पे जैसे कि देखेंगे इसमें एक है मेरा बी आई सी, यहाँ पे देखें टोटल देखें एक बार हम बता देते हैं, बी आई सी मतलब Bihar income certificate C O level. इससे पहले जो आपको बताया, यहाँ पे देखिए एक है बी आई सी मतलब बिहार इनकम सर्टिफिकेट, कौन सा लेवल, एस डी ओ लेवल, यहाँ पे एस डी ओ लिखा हुआ है, ठीक ना। बी आई सी के बाद एस डी ओ लिखा है, यानी कि S D O sub division officer, यानी कि अनुमंडल लेवल का। एक होता है डी एम लेवल का, तो डी एम लेवल का कैसे हम जानेंगे कि ये डी एम लेवल का है या कौन सा लेवल का, इसको जानने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे देखिए अभी जो हमने ये दोनों बता दिया कि ये एस डी ओ लेवल का है और ये मेरा ब्लॉक लेवल, सी ओ लेवल बोलिए या आर ओ लेवल बोलिए, एक ही होता है। ब्लॉक लेवल को अलग अलग नाम से जानते हैं, या ब्लॉक लेवल बोल दीजिए, या सी ओ लेवल यानी कि सर्कल ऑफिसर, या फिर रिवेन्यू ऑफिसर यानी आर ओ लेवल बोल दीजिए।
एसडीओ लेवल, इसके बाद हिंदी में आपका अनुमंडल लेवल हो गया। एक होता है यहाँ पे बीआईसी मतलब Bihar income certificate DM level यानी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लेवल हो गया, यानी कि जिला लेवल का। तो इस प्रकार से आप जो है पहचान पत्र का जो है पहचान कर पाएंगे कि कौन सा लेवल का बना हुआ है। तो चलिए अब हम बात करते हैं ये प्रमाण पत्र जो है कौन सा लेवल का प्रमाण पत्र कब तक वैलिडिटी होता है और कब तक ये चलेगा, आप कितना दिन यूज कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी काम में। तो सबसे पहले हम आरओ लेवल का देख लेते हैं। ये मेरा आरओ लेवल का है, नहीं कि सीओ लेवल का है, ठीक है। तो यहाँ पे सीओ नहीं कि सीओ लेवल का मेरा प्रमाण पत्र है। देखिए पहले बात डिटेल, ये डिटेल तो आपका जो भी रहेगा वो ही रहेगा, आप किसके माध्यम से आपका इनकम होता है वो यहाँ पे आपका शो करेगा। और यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे सिग्नेचर ऑफ रेवेन्यू ऑफिसर, मतलब कि इसी को आरओ लेवल बोल देते हैं। और यहाँ पे आपको जो सीओ लेवल यानी कि सर्कल ऑफिसर, सीओ का मतलब सर्कल ऑफिसर, और यहाँ पे रेवेन्यू ऑफिसर यानी कि आरओ लेवल, और हिंदी में राजस्व अधिकारी से परम निर्गत प्रमाण पत्र, इस प्रकार से आपका कुछ देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो आपका देखने को मिल जाएगा सिग्नेचर यानी कि डिजिटल सिग्नेचर होता है, ठीक है ना। ऑनलाइन ही आपका जो बिहार में चाहे कोई भी प्रमाण पत्र बना लीजिए, caste, income, residence, OBC, NCL या EWS certificate, या फिर आप जो है चरित्र प्रमाण पत्र बना लीजिए, आपका कोई भी प्रमाण पत्र अगर बिहार से ऑनलाइन बनाते हैं उसका ऑनलाइन ही डिजिटल सिग्नेचर होता है। और इसमें ऑफलाइन के माध्यम से आपको किसी भी प्रकार की सिग्नेचर और मोहर की जरूरत नहीं होता, और यही जो सभी जगह वैलिड होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको हम बताना चाहेंगे कि आरओ लेवल का जो सर्टिफिकेट जो होता है कितना दिन वैलिड होता है। यहाँ पे आपको एक बात ध्यान रखेंगे, सबसे नीचा में यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे लिखा गया वैधता कितना देर, जिसको हम हाईलाइट किया यहाँ पे, इसी को आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि वैधता यानी कि हाईलाइट हमने यहाँ पे किया हुआ है कि निर्गत होने की तिथि से, यहाँ पे बताया गया निर्गत होने की तिथि से जो है अगले एक वर्ष तक। कहने का मतलब ये हुआ कि जब भी आपका ये सर्टिफिकेट निर्गत होता है तो निर्गत होने की तिथि से जो आपको अगले एक साल तक जो जो इस, इसकी वैधता रहती है। ये कैसे, इसका मतलब क्या हुआ, तो निर्गत यहाँ पे जैसे कि देखेंगे मेरा सर्टिफिकेट नंबर है यहाँ पे, और यहाँ पे निर्गत तिथि लिखा हुआ है, जैसे कि मेरा जो एक तीन दो हज़ार तेईस यानी कि एक तारीख तीसरा महीना यानी कि जनवरी हो गया, फरवरी यानी मार्च, यानी कि एक मार्च में, में मेरा जो है सर्टिफिकेट जनरेट हो गया है। तो अगला 2024 में एक मार्च को इस सर्टिफिकेट का वैलिडिटी खत्म हो जाएगा। एक मार्च के बाद से हम इस सर्टिफिकेट किसी भी जगह पे यूज नहीं कर पाएंगे। अगर यूज कर लेते हैं तो वो जो जिस भी फॉर्म में यूज करेंगे वो फॉर्म जो रिजेक्ट हो जाएगा सर्टिफिकेट के कारण, ये बात ध्यान रखेंगे। यहाँ पे जो यही कहा है कि वैधता निर्गत होने की तिथि से, मेरा निर्गत कब हुआ एक मार्च 2023 को, और अगले एक साल तक, अगले जो एक वर्ष, ये हो गया आरओ लेवल का। अब हम बात कर लेते हैं एसडीओ लेवल का। तो जैसे कि एसडीओ लेवल पे यहाँ पे देखेंगे मेरे पास जो सर्टिफिकेट ये 2022 का ही बना हुआ है, लेकिन अभी भी ये जो चलने वाला है। इसमें जो मेरा देखें एक तारीख है मेरा जो है तीस नौ दो हज़ार बाईस तक है, तो कहने मतलब अगला ये तीस नौ दो हज़ार तेईस तक चलेगा, यानी कि अगला अभी जो दो हज़ार तेईस है ना तो नौवां महीना तक ये सर्टिफिकेट यूज कर सकते हैं। अगर हम इस लेवल की बात करें तो ये लेवल भी मेरा यूज हो जाएगा, अगले दसवां महीना तक ये मेरा यूज हो जाएगा। यहाँ पे नीचे एक तरफ आएंगे, यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा वैधता अगर निर्गत होने की तिथि से जो है अगले एक वर्ष तक। तो ये जो है कौन सा सर्टिफिकेट है मेरा एसडीओ लेवल का, तो हमको यहाँ पे एसडीओ लेवल का हमको ध्यान देखना है कि एसडीओ लेवल का सर्टिफिकेट यहाँ पे ध्यान रखना, ना कि हमको इस लेवल को ध्यान देना, हमको देना है यहाँ पे ध्यान। ये मेरा एसडीओ लेवल का सर्टिफिकेट है, तो एसडीओ लेवल का मेरा जो है डेट है उन्नीस दस दो हज़ार बाईस तक। तो अगला जो मेरा जो है एसडीओ लेवल का सर्टिफिकेट जो मेरा जो ये वैधता रहेगा, एसडीओ लेवल का सर्टिफिकेट का वैधता अगले यानी कि दो हज़ार तेईस में दसवां महीना तक, यानी उन्नीस तारीख दसवां महीना तक मेरा एक साल पूर जाएगा, अगला उन्नीस तारीख तक मेरा यह चलेगा, ठीक है। ये हो गया एसडीओ लेवल। हम बात कर लेते हैं अब डीएम लेवल। तो यहाँ पे जैसे कि अब ये डीएम लेवल का सर्टिफिकेट है, तो नीचे देखेंगे तो यहाँ पे भी वही लिखा आपको मिल जाएगा, निर्गत होने की तिथि से अगले जो है एक वर्ष तक, यहाँ पे आप सबको देखने को मिल जाता है, ठीक। निर्गत होने की तिथि से अगले एक वर्ष तक यहाँ पे आपको भी देखने को मिल जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे तो हमको जो इसमें क्या देखना है, हमको डीएम लेवल का देखना, ना कि किसी और को देखना। तो डीएम लेवल मेरा यहाँ पे कब डेट हुआ जारी, अठारह दस दो हज़ार तेईस को। तो मेरा जो ये डीएम लेवल का सर्टिफिकेट है वो अठारह दस दो हज़ार तेईस तक, सॉरी यहाँ पे बाईस है, यानी कि एक साल तक। तो दो हज़ार तेईस में जो मेरा दसवां महीना तक ये सर्टिफिकेट चलेगा एसडीओ लेवल का। हाँ, लेकिन फिर आपका जो ये सर्टिफिकेट नहीं चलेगा दसवां महीना तक, क्योंकि इसमें जो नौवां महीना तक ही इस लेवल का सर्टिफिकेट चलेगा। तो इस प्रकार से आप जो अपना सर्टिफिकेट की पहचान भी कर सकते हैं कि ये कौन सा लेवल का सर्टिफिकेट है और ये कौन सा लेवल का बना हुआ है और ये सर्टिफिकेट कब तक मेरा जो है चलेगा, इसका वैधता होता है। अगर हकीकत में यहाँ बताया जाए तो इसमें जो है इनकम सर्टिफिकेट की जो वैधता होती है वो एक साल तक होती है। और यहाँ पे एक बात और ध्यान रखेंगे, जब भी आप अपना ओबीसी सर्टिफिकेट अगर बिहार से अप्लाई करते हैं, अगर उसमें आपका इनकम सर्टिफिकेट अटैच करते हैं, तो आपको ये बात ध्यान ध्यान रखना है कि आपका वैलिडिटी जो सर्टिफिकेट है वो आपका एक साल होना चाहिए या एक साल के अंदर तक होना चाहिए। एक साल से ज़्यादा अगर पुराना देंगे तो आपका ओबीसी सर्टिफिकेट जो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीका से जो यहाँ पे आपका क्या ऑप्शन होना चाहिए, सही सही जो इसमें ऑप्शन होता मेरा वो होता एक वर्ष, यानी कि टोटल जो होता है आय प्रमाण की वैधता जो होती है वो एक वर्ष तक होती है। यहाँ पे एक वर्ष में आप टिक लगा देते हैं तो हंड्रेड परसेंट सही हो जाता है। इस प्रकार से आप जो है जान चुके हैं कि किस प्रकार से जो है यानी कि इनकम सर्टिफिकेट की वैधता होती है। तो आई होप कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और वीडियो के लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत। अगर जाति आय निवास ओबीसी हो गया, एनसीएल हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया, चरित्र प्रमाण पत्र से रिलेटेड कोई भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो तो वीडियो के कमेंट में आप कमेंट कीजिए, आपका रिप्लाई हम हंड्रेड परसेंट देंगे। अगर वहां से भी नहीं होता है तो आप हमें Instagram पे जो है वहां पे जो आप मैसेज कीजिए या Twitter पे मैसेज कीजिए या फिर आप Telegram पे मैसेज कीजिए। आप किसी भी जगह सोशल मीडिया पर अगर मैसेज करते हैं आपका हंड्रेड परसेंट हम आपको रिप्लाई देंगे और आपका पूरी तरह से हेल्प करने का हम प्रयास करेंगे और हंड्रेड परसेंट आपका हम प्रयास करेंगे और कोशिश भी करेंगे।